विवान कुश से फ़ोन पर बात कर रहा था। उसने कहा कि वो ईशानी को उसके किए हर गुनाह की सजा देगा। उसने बात करके जैसे ही फ़ोन रखा, उसने देखा अभी की नींद खुल गई थी और वो बैठा हुआ था। वो जिस तरह से विवान की तरफ़ देख रहा था, उससे साफ़ ज़ाहिर था कि उसने विवान की सारी बातें सुन ली थी। विवान उसे देखकर थोड़ा सकपका गया। उसे लगा कि वो अभी के सामने उसकी मम्मी को सजा देने की बात कर रहा था। ये बात ज़रूर अभी को बुरी लगी होगी। विवान धीरे से उसके पास आया और बोला, अभी बेटा मेरे कहने का वो मतलब नहीं था। मैं तो बस ये कह रहा था कि उसने इतना कहा ही था कि अभी ने उसे रोकते हुए पूछा, क्या आप सच में उसे सजा दे सकते हैं? ये कहते हुए अभी की आँखों में गुस्सा था। विवान उसकी बात का मतलब समझ नहीं पाया। उसे लगा कि अभी शायद ये कहना चाहता है कि क्या वो सच में ईशानी को सजा देने वाला है। विवान उससे झूठ नहीं बोलना चाहता था, पर वो उसे सच भी नहीं बता सकता था। जैसे भी हो, आखिर ईशानी उसकी माँ थी और हर बच्चे को अपनी माँ से लगाव होता है। वो उसे सजा पाते नहीं देख सकता। और अभी तो पहले ही एक इमोशनली वीक बच्चा था। अगर उसे सच का पता लगता तो हो सकता था कि उसे फिर से पैनिक अटैक आ जाता। ये सोचकर विवान ने तय किया कि वो अभी को सच नहीं बताएगा। इसलिए उसने बात को संभालते हुए कहा, अभी मैंने कहा ना कि मेरे कहने का वो मतलब नहीं था। मैं ईशानी को कोई सजा नहीं देने वाला हूँ। तुम फ़िक्र मत करो। चलो, अब सो जाओ। अभी उसकी आँखों में देखते हुए पूछता है, अंकल, आपने अभी अभी कहा था कि आप मेरी मम्मी को सजा देंगे। बताइए ना, क्या आप सच में उन्हें सजा दिलवा सकते हैं? क्या ऐसा हो सकता है? विवान को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे, पर अभी के सवाल भी उसे अजीब लग रहे थे। वो इस बात से बिल्कुल भी परेशान नहीं लग रहा था, बल्कि वो तो ये जानने को उत्सुक लग रहा था कि क्या ईशानी को सजा मिल सकती है। विवान ने पूछा, तुम कहना क्या चाहते हो अभी? अभी ने जवाब दिया, विवान अंकल, क्या आप सच में उसे उसके सारे गुनाहों की सजा दे सकते हो? विवान आकर अभी के सामने बैठ गया और बोला, अभी, क्या तुम चाहते हो कि ईशानी को सजा मिले? अभी ने धीरे से हाँ में सिर हिलाया और बोला, बताइए ना अंकल, क्या आप उसे सजा दे सकते हो? विवान ने हैरानी से पूछा, तुम अपनी ही मम्मी को सजा दिलवाना चाहते हो, पर क्यों? अभी ने थोड़ा गुस्से से कहा, वो मेरी मम्मी नहीं है। ये सुनकर विवान को एक झटका लगा। उसने पूछा, क्या? कि तुम क्या कह रहे हो अभी? ईशानी तुम्हारी मम्मी नहीं है? अभी ने कहा, नहीं, वो मेरी मम्मी नहीं है और ना ही आप मेरे पापा हो। विवान ये बात तो पहले से ही जानता था, पर अभी के मुँह से ये सब सुनना उसके लिए किसी शौक से कम नहीं था। अभी ने आगे पूछा, अंकल, कल आपने ऐसा क्यों कहा था कि आप मेरे पापा हो? अंकल, उस औरत ने आपसे जो भी कहा है सब झूठ है। उसकी बात मत मानिए। उसने मुझसे भी झूठ बोलने के लिए कहा था। पर सच तो ये है कि ना तो वो मेरी माँ है और ना ही आप मेरे पापा हो। विवान ने पूछा, अभी अगर ईशानी तुम्हारी माँ नहीं है तो फिर कौन है? और तुम उसके साथ क्यों हो? तुम उसे माँ क्यों कहते हो? बताओ बेटा, सच क्या है? अभी ये सुनकर सर नीचे करके बैठ गया और अपनी दोनों हथेलियों को आपस में गूंथने लगा। जैसा अक्सर लोग डरकर या फिर नर्वस होकर करते हैं। विवान ने उसके सिर पर हाथ रखा और बहुत प्यार से बोला, अभी तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं और अदिति आंटी हमेशा तुम्हारे साथ हैं। हम तुम्हें कुछ भी नहीं होने देंगे। तुम्हें हम पर भरोसा है ना? अभी ने अपना सिर उठाकर विवान की आँखों में देखा। फिर धीरे से सिर हिलाकर हाँ में जवाब दिया। विवान ने उतने ही प्यार से कहा, अभी प्लीज़ मुझे सब सच बताओ। आखिर कौन हो तुम? और ईशानी के साथ क्या कर रहे हो? उसे मम्मी क्यों कहते हो? और उससे इतना डरते क्यों हो? बताओ बेटा। अभी ने एक पल के लिए विवान की ओर देखा और फिर उसने अपनी कहानी कहना शुरू किया। एक ही सांस में वो सब कुछ बताता चला गया। उसने जो भी कहा वो सुनकर विवान अंदर तक हिल गया। ईशानी के लिए उसकी नफरत कई गुना बढ़ गई। एक बार के लिए तो उसका मन किया कि इसी वक्त ईशानी के कमरे में जाए और अपने हाथों से उसे मार दे। पर फिर उसने खुद को संभाला। सब बताते हुए अभी भी इमोशनल हो गया था और रोने लगा था। विवान ने उसे अपने गले से लगा लिया और ढेर सारा प्यार करने लगा। अभी विवान की गोद में खुद को सिक्योर महसूस कर रहा था। थोड़ी ही देर में उसे नींद आ गई, पर विवान उसकी बातों के बारे में ही सोच रहा था। उसका मन किया कि वो अभी अदिति को कॉल करके सब बता दे। उसने घड़ी देखी, इस वक्त रात के तीन बज रहे थे। उसने सोचा, अदिति तो इस वक्त सो रही होगी। नहीं, इस वक्त उसकी नींद डिस्टर्ब नहीं करता। कल सुबह सब बता दूँगा। वैसे भी वो अभी से बहुत अटैच हो गई है। अगर अभी उसे ये सब बताया तो वो अभी के बारे में सोच सोच कर परेशान होती रहेगी। फिर उसने अभी की ओर देखा और बोला, अभी आई प्रॉमिस आज के बाद मैं तुम्हें जरा सी भी तकलीफ़ नहीं होने दूँगा। इधर अदिति मेहता मेंशन में अपने बेड पर बैठी कुछ सोच रही थी। उसकी आँखों से नींद गायब थी। ईशानी की दी हुई दस दिन की मोहलत में से पाँच दिन हो गए थे और अभी तक वो ऐसा कुछ नहीं कर पाए थे जो ईशानी को उनकी ज़िंदगी से बाहर कर दे।
अब जो कुछ भी होना था, वो कल के उनके प्लान पर डिपेंडेंट था। अदिति उसी के बारे में सोच रही थी। उसे बहुत बेचैनी हो रही थी। वो उठकर बालकोनी में चली गई। उसका मन किया कि वो विवान को कॉल करके बात करे, पर टाइम देखकर उसने अपना इरादा बदल दिया। वो इतनी रात को कॉल करके विवान की नींद खराब नहीं करना चाहती थी। कल जो भी होने वाला था, वो विवान और उसके लिए बहुत ही मुश्किल था। जिस बात के बारे में वो दोनों कभी सपने में भी नहीं सोच सकते थे। उन्हें उसी का नाटक करना था। ये बात अदिति को बहुत बेचैन कर रही थी। अगर उनका प्लान जरा सा भी फेल हुआ तो इसका परिणाम बहुत बुरा हो सकता था। वो ये सोचकर ही घबरा गई। उसने एक बार फिर से अपने फ़ोन की ओर देखा और विवान का नंबर देखने लगी। वो एक बार उससे बात करना चाहती थी ताकि उसका मन हल्का हो सके। पर तभी अंदर से अवी की रोती हुई आवाज़ आई।
मम्मा, आप कहाँ चली गई मम्मा?
अदिति जल्दी से रूम में आई और अवी के पास जाकर बोली, अवी, क्या हुआ? रो क्यों रहे हो? अवी ने उसके गले लगते हुए कहा,
आप मुझे अकेला छोड़कर कहाँ चली गई थी? मैं कितना डर गया था।
अदिति ने उसे प्यार करते हुए पूछा, इसमें डरने की क्या बात है बेटा? हम अपने घर में हैं और मैं भी तुम्हारे पास ही हूँ। तो मुझे नींद नहीं आ रही थी, इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए बालकनी में चली गई थी। अच्छा पर तुम्हें डर किस बात से लग रहा था? अवी अदिति से अलग हुआ और बोला,
मम्मा, मैंने अभी अभी बहुत बुरा सपना देखा। मैंने देखा कि कोई आपको और पापा को अलग कर रहा था। आप दोनों रो रहे थे और मैं भी रो रहा था। उसने मुझसे कहा कि अब मैं कभी भी अपने मम्मा पापा के साथ नहीं रहूँगा। फिर जब मेरी आँख खुली तो आप मेरे सामने नहीं थी तो मैं और भी डर गया।
अदिति ने फिर से उसे अपने गले से लगा लिया और बोली, अवी, ये सिर्फ़ एक सपना था बेटा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। तुम हमेशा अपने मम्मा पापा के साथ ही रहोगे, ठीक है? चलो, अब हम सो जाते हैं। अवी अदिति के हाथ पर सिर रखकर सो गया। अदिति अपने दूसरे हाथ से उसके सिर पर हाथ फेरती रही। वो भी अवी के सपने को सुनकर डर गई थी और सोच रही थी कि आखिर अवी को ऐसा सपना क्यों आया होगा? कहीं कुछ गलत तो नहीं होने वाला है ना? अगली सुबह विवान की नींद थोड़ी जल्दी खुल गई। वो बस कुछ ही घंटे सो पाया था।
उसने अभी की ओर देखा जो बहुत ही सुकून से सो रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसके दिल पर एक बोझ था जो कम हो गया हो। उसने कल विवान को अपने मन की सारी बातें बता दी थी। विवान ने उसके सिर पर हाथ रखा और फिर उसे कुछ सेकंड्स ऐसे ही प्यार से देखता रहा। अचानक से उसके मन में एक बात आई। उसने अभी को लेकर कुछ सोचा था। वो उठा और वॉशरूम की ओर चल दिया। वो जब फ्रेश होकर आया तो उसने देखा अभी अभी भी सो रहा था। उसने भी उसे नहीं उठाया और वो नीचे आ गया। नीचे ईशानी नाश्ते की टेबल पर उसका वेट कर रही थी। विवान को देखते ही उसने प्यार से कहा, गुड मॉर्निंग विवान। विवान ने बहुत कोशिश की मुस्कुराने की, पर उससे नहीं हो पाया। इसलिए उसने बहुत ही उखड़े हुए अंदाज में कहा, गुड मॉर्निंग। ईशानी को लगा कि कल उसने विवान को प्रपोज किया था, इस बात से वो अभी तक नाराज़ है। इसलिए वो बोली, विवान, तुम अभी तक मुझसे नाराज़ हो? विवान ने चाय का कप अपनी ओर लेते हुए पूछा, नहीं, मैं तुमसे क्यों नाराज़ होऊँगा? ईशानी ने पूछा तो तुम्हें कल की बातों का बुरा नहीं लगा? विवान ने ना में सिर हिलाते हुए कहा, नहीं, इसमें बुरा मानने वाली क्या बात थी? ईशानी को ये सुनकर खुशी हुई कि विवान उससे नाराज़ नहीं था। मतलब उसने मन ही मन उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया था। अब बस ये अदिति नाम का कांटा एक बार निकल जाए तो उसके रास्ते में कोई नहीं आ सकता था। और अदिति भी बस पाँच दिनों में उसकी ज़िंदगी से बहुत दूर चली जाने वाली थी। ईशानी ने खुश होते हुए कहा, विवान, क्यों ना आज हम कहीं बाहर चलें? विवान ने उसकी ओर देखते हुए पूछा, बाहर कहाँ? ईशानी बोली अम, कहीं भी, बस हम दोनों। इससे थोड़ा चेंज भी हो जाएगा और तुम्हारा मूड भी फ्रेश हो जाएगा। विवान बोला, पर हम अभी को छोड़कर कैसे जा सकते हैं? उसकी तबीयत भी ठीक नहीं है। ये सुनकर ईशानी का मुँह उतर गया और वो सोचने लगी। विवान उसके चेहरे की तरफ़ देख रहा था। उसके चेहरे से साफ़ पता चल रहा था कि उसे अभी के यहाँ होने से चिढ़ हो रही थी। वो तो विवान को पिघलाने के लिए अभी को यहाँ लाई थी, पर अब वो उसके लिए ही मुश्किल बन गया था। विवान को लगा कि उसके आइडिया पर काम करने का यही सही वक्त है, इसलिए वो बोला, ईशानी, अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो क्या मैं एक बात कह सकता हूँ? ईशानी ने बहुत प्यार से कहा, मुझे कभी तुम्हारी किसी बात का बुरा लग सकता है, बोलो जो बोलना है। विवान बोला, ईशानी, मैं ये सोच रहा था कि हमें अभी को फिर से हॉस्टल में ही छोड़ देना चाहिए। यहाँ पर उसका ख्याल रखने के लिए कोई भी नहीं है। मैं दिन भर होटल में रहता हूँ और तुम अभी जॉब ढूंढ रही हो। जॉब लगने के बाद तुम भी जॉब पर जाना शुरू कर दोगी, तो ऐसे में अभी का ख्याल कौन रखेगा? अगर वो हॉस्टल में रहेगा तो हमें भी टेंशन नहीं रहेगी और फिर हम संडे उसे यहाँ अपने पास ले आया करेंगे। विवान ने ईशानी के मन की बात कह दी थी। वो खुद भी यही सोच रही थी। वो बोली, अब तुम सही कह रहे हो विवान, अभी का हॉस्टल में ही रहना ठीक होगा। हम कल ही उसे हॉस्टल छोड़ आएँगे। विवान ने कहा, कल क्यों? मैं आज ही होटल जाते जाते उसे छोड़ दूँगा। तभी अभी भी वहाँ आ गया। उसने विवान की बात सुन ली। विवान ने उसे देखकर प्यार से कहा, अरे अभी तुम उठ गए? आओ ना, नाश्ता कर लो। अभी ने विवान को धीरे से गुड मॉर्निंग कहा। ईशानी की तरफ़ उसने नज़र भी नहीं डाली। ईशानी ने विवान को दिखाने के लिए बहुत प्यार से अभी से कहा, गुड मॉर्निंग बेटा। अभी ने धीरे से उसके गुड मॉर्निंग का रिप्लाई दिया। ईशानी बोली, अभी हमें पता है कि तुम अभी के चले जाने के बाद बहुत अकेला फील करते हो। तुम्हें यहाँ बहुत बोर फील होता होगा ना? <laughs> इसलिए मैंने और तुम्हारे विवान अंकल ने सोचा है कि हम तुम्हें फिर से हॉस्टल में छोड़ देते हैं। वहाँ तुम अपने दोस्तों के साथ रहोगे तो तुम्हें अच्छा लगेगा, ठीक है ना? अभी ने ये सुनकर हैरानी से विवान की ओर देखा। वो सोच रहा था कि कल तो विवान ने उससे कहा था कि वो अब हर वक्त उसके साथ रहेगा। फिर ये हॉस्टल भेजने का क्यों बोल रहे हैं? विवान ने भी अभी की ओर देखा और अपनी पलकों को झपकाकर अभी को इशारा किया कि वो उस पर भरोसा रखे। अभी को उसका इशारा समझ में आ गया। विवान बोला, अभी तुम तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें आज ही हॉस्टल छोड़ देता हूँ। अभी ने खड़े होते हुए कहा, ठीक है अंकल। इतना कहकर वो अपने रूम की ओर जाने लगा। विवान और ईशानी भी नाश्ते की टेबल से उठ गए थे। तभी डोरबेल की आवाज़ आई। एक सर्वेंट ने दरवाज़ा खोला और खोलकर साइड में खड़ा हो गया। ये देखकर विवान और ईशानी दोनों ही हैरानी से दरवाजे की ओर देख रहे थे। तभी अदिति कुश के साथ अंदर आई। उसे देखकर ईशानी चौंक गई।